कोस्चन सेट करने का भी जिम्मेदारी उनको दे दिया गया और कोस्चन किसने सेट किया कोस्चन सेट किया जो प्रिंटिंग प्रेस से जोड़े हुए लोग हैं उनके बहन और बीवियों के द्वारा जिसमें एक होमीपोथी की डॉक्टर है और एक जो है वो कुछ नहीं करती बस बहान दो इस खुमार ने कहा था ना कि जो भी बरस्टाचारी रहेंगे उनके संपत्ती को निलाम कर देंगे उनके धर में इसकुन खोलेंगे तो इसके सिंगल जो है उसके लिए सबसे उप्यूक्त जो है अपना सारा क्राइटरिया पूरा कर चुके हैं यह ऐसे विक्ति हैं जिनकी तो पत्ती निराम करनी ही चाहिए उसका भी पैसा है आपने खाया होगा आपने दूर्स्ट कर दिया होगा कि हमरे पास अब दर्भाग यह और सबस्ट व्याद दूर्भागय है कि अभी तक इन पर करवाई में नमस्कार आप देख रहे हैं दा बिहार टॉप में हूं आधे बिहार में परत्योंगी परिंचाओं की तैयारी करने वाले इचातर, नजाने अपने ग्यान को बढ़ाने के लिए क्या क्या करते हैं, त्यूशन लेते हैं, कोचिंग में पढ़ते हैं, किताब पढ़ते हैं, set practice करते हैं, group discussion करते हैं, magazine पढ़ते हैं, अलग-अलग source से जनकारिया इकठा करते हैं ताकि वो परिच्छा में अच्छा से अच्छा performance कर सके। लेकिन आपको जानकर हैरानभी होगी कि आखिर आप इतना महिनत करते हैं इतना कोश्चन को लेकर तैयारी करते हैं दिन राप एक करते हैं और आपके कोश्चन कौन सेट करता है वैसे लोग सेट करते हैं जिनका आपके पढ़ाई से आपके प्रोफेशन से दूर दूर तक का वास्ता नहीं है आपको वता दें कि 21,391 विहार में सिपाही पेपर लिग कांड मामले में रोज नएक पुलासे हो रहे हैं और केंद्रिये चैन परसर सिपाही भरती के ततकालिक अध्यक्ष और विहार के पुरुव डीजी पी एसके सिंगल के एक से एक कारणा में निकल के सामी आ रहे हैं कैसे कैसे पुरुव डीजी पी ने विहार के युवाओं के भविसे को गिर्वी रख दिया पैसे के लिए बेंच दिया उनको एक मिनट के लिए भी यह एहसास नहीं हुगा कि जो वो कारे कर रहे हैं इनसे कितने चात्रों के भविस से बरबाद हो जाएंगे मेहनत पर पानी फिर जाएगा उनके युवा वस्था के जो मेहनत हैं वो किसी काम के नहीं रहेंगे आपको बता दे कि आज समचार पत्र में सूचना दिया गया है कि जो CSBC के द्वारा 21,591 सिपाहियों की भरती के लिए परिच्छा एक अक्टूबर को लिया गया था उसमें तो कोश्चन छपाई का ठेका 10% कमिशन खोई करने के बाद तब कालिक चेर्मेन इसके सिंगल साहब के द्वारा जो है वो प्रिंटिंग प्रेस को दिया गया था और देखिए आप कोश्चन सेट करने का भी जिम्मेदारी उनको दे दिया गया था कॉस्चन किस ने सेट किया जो प्रिंटिंग प्रेस से जुड़े हुए लोग हैं उनके बहन और वीवियों के द्वारा जिसमें एक होमिपॉति के डॉक्टर है और एक जो है वो कुछ नहीं करती है बस बहन है और कॉस्चन किस तरह सेट किया गया पुराने सालों के कॉस्चन को लेकर और गूगल से question जो है बना कर उसे डाल दिया है अब आप समझेए कि करोर रुपए खर्च किये जाते हैं बिहार में परिच्छाओं में और कहा जाता है export टिम ने question को तयार किया है इसके single साहब भी जब paper दिखुआ था उसमझे बोले थे कि export ने तयार किया था question आखिर ये कैसे export है कि printing press के हवाले कर दिया याता है यानि कि वह भी वैसा printing press जो कि already blacklisted है इस पर कई राज्यों में पेपर लिक करने के आरूप लगे हुए हैं और आपने कैसे ये मान लिया कि जिस पर पेपर लिक का आरूप लगा हुआ है एक साल पुराना वो printing press है इसके पास printing press के नाम पर कुछ भी नहीं है जो printing press खोले ही हुए है जालसारी के लिए वो question आउट नहीं करेगा और यहीं वज़ा रहा कि question के answer जो है पुरे बिहार में फैले रहे हैं हर एक व्यक्ति के पास वो answer मिल गया और पहले भी ऐसा हुआ है बिहार के सिपाही भर्तियों में एक जामनेशन से पहले answer viral हुए है छात्र इसी वज़ा से एक जामनेशन सेंटर में घुसने में देरी करते थे कि लास्ट लास्ट तक मुवाईल पर वो answer आ जाते थे और वही पूछे जाते थे एक जामनेशन के दौरा नहीं तो बताए कि एसके सिंगल आप इस चीज को सोचिए कि जो आदि यूपीएसी का परिच्छा निकाला पैंके 36 साल बिहार का डीजी पी रहा नजारे कितने जिलाओ का एस पी रहा अन्यत मातोपन विभाग जो ओधे होते हैं उनको सम्हाला और देखिए कि कैसे एसके सिंगल ने एक मिनट के लिए भी ध्यान में नहीं रखा कि उन्हें कितनी बड़ी जिम्मेदारी दी गई है कितना जिम्मेदार पद दिया गया है और उनके पुलीस भी भाग में जिससे उनकी पाचान है जिसमें उन्होंने 35-36 साल बिताएं जिसके वो मुक्याग के तोर पर रहें और उससे रिटार्मेंट दियें और उसकी सबसे छोटी ही काई है सिपाही उसके लिए ही डगा कर गए अलग-अलग आरोप लग रहें हैं कि 5-7-10-0-0 सीट को इसके सिंगल ने बेचा और आपको बता दे कि बहुत सारी सुचनाएं निकल की आ रहे हैं इसके सिंगल के बार बचाते भी थे फंसाते भी थे अब बता दें आपको हम कि जो सुचनाएं निकल की आती है जो चर्चा चल रही है अब इसमें वागता कितनी हैं हम नहीं जानते हैं लेकिन ये खबरे भी आई थी कि जो गया के पुर्व SSP थे आदित कुमार जो कि सराब के मामले में फंसे ह हटाया और पैसा लेकर आपको बता दे कि पूर्णिया में बतार SSP तक का इन्होंने ठेका लिया था कि पूर्णिया SSP के रुप में भी हम तैनाती करा देंगे इसके लावन जाने कितने मामले हैं जिसमें पैसा आइकने के लिए ये पटना के ही कुछ ठानों के ही ठानेदा रहे हैं जिन पर मामला चला और उनको ओट ने बरी भी कर दिया लेकिन ये अपने स्पेसल सक्तियों का परयोग करते हुए फिर से रिविव करके पैसे की उगाही का प्रेसर बनाए जिसने पैसा दिया उसका काम कर दिये जिसने नहीं दिया उसको वलेंटी इंटैडमेंट कर वाजी यह समझे कि इतना नराजगी है अमित लोडा मामले मिन गि यही कहा जा रहा है कि अमित लोडा जो हैं वो इतनाबाल गलती नहीं किये थे जितना बड़ा उन्हें सजा मिन गया और अमित लोडा इनके चक्र में नहीं आ हैं अगर वो भी इनको कुछ चंदा और बली का बक्रा जो है अमीत लोडा को बना दिया गिया है आज अमीत लोडा जो है वो बहुत सार उनको मामले चल रहे हैं और आज जो है फाइल लेकर घुम रहे हैं कोट कोट जब कि अमीत लोडा कि आपको बता दे लिगी बिहार में एक अच्छे IPA सबसर की पहचान रही है तो बताएं कि इसके सिंगल को लेकर जो है समचार पत्रों में ख़बर दिया गया है जिसमें ये कहा गया है कि जो कोश्चन जो सेट हुआ उग प्रस्म पत्र सेट करने के लिए भी इसे सग्यों की मदद नहीं ली गई प्रस्म पत्र काल्टेक्स प्रिंटिंग प्रेस के निदेशक और होंपैति की डॉक्टर सुपरना चकरवर्ती और प्रिंटिंग प्रेस के माली की बहान संगमित्रा करने सेट किया आपको बता दे कि संग्मित्रा ब्लेसिंग सेफ्ट्योर के मालिक कौसिर का कियो बहानी है वह ग्रेजुएट है भाई की कंपनी में ही नौकरी करती है दोनों ने पुराने प्रस्न पत्र कोस्टन बैंक और गूगल की मदद से सिपाही बहाली का प्रस्न पत्र सेट किया तो आप समझ सकते हैं क्या हुआ है और आपको बता दे पूरी तरह से इनकी मिली भगत है और इसके सिंगल का जो पूरा पुलिस केरियर है वो बड़ा ही डागदार और दुबादी तरह है लेकिन पता नहीं सरकार का इंक पर क्या आसिरवाद प्राप्त है कि सरकार जो है इन पर कोई भी कदम उठाने से पाले पचास पर सोस्ती है या कहा जाए तो एक तरह से भीवाद ही देते चले आ रही है इनामी मिल दाए इनको CSPC में बड़नाम बड़नाम है CSPC का चेर्मन बना दिया गया CSPC में कांड की ए उर्जाई भाग का जो है तक्निकी सलाहकार बना दिया गया और आप सोचिए कि ये व्यक्ति जो है रिटार्मेंट के बाद अपने बेटे की साधी गोवा से कराता है और जो खबरे निकल के आती हैं कि 100 करोड रूपए जो है अपने बेटे की साधी में इस व्यक्ति ने खर्च किया अब समझे सौ करोड साधी में खर्च करता है तो वास्तिवी किसकी संपत्ती कितनी होगी तो इसके सिंधल गंडे देना ज़रूरी है काइदे से इन्हें ब्योजेल होना चाहिए और अब जो है इन्हें पर ग्रफ्तारी की तलवार गटक भी रही है संपत्ती किसी जोनी चाहिए ऐसे ही मामले जो है जिन पर नितिश कुमार ने कहा था ना कि जो भी बरस्ताचारी रहेंगे उनके हम संपत्ती को निलाम कर देंगे उनके घर में इसकूल खोलेंगे तो इसके सिंगल जो है उसके लिए सबसे उप्यूक्त जो हैं अपना सारा क्राइटरिया ये पुरा कर चुके हैं ये ऐसे विक्ति हैं जिनकी संपत्ती निराम करनी ही चाहिए और हम आसा करेंगे कि नितीज कुमार जो हैं वो इसके सिंगल पर करवाई जरूर करेंगे ताकि एक नजीर बने कि कोई भी बड़ा आधिकारी जो इतने वर्सों तक सेवा करता है और पैसे के लिए लाखों इवाओं के वविस को बेच देता है इतना बेसर्मी और इतना घोटाला, कुकर्ब आप सोचिए कि आपने 10% कमिशन का पॉस्चन भी छापने का ठेका दिया और कॉस्चन सेट करने का भी उनको ही बोल दिया गया रहे है, कुछ भी छापके दे दो, कोई दिकत नहीं है समझे कि एक्सपर्ट का भी पैसा आपने खाया होगा आपने तो लिस्ट में दिया होगा कि हमरे पास 10-10 एक्सपर्ट है, यहां समझे कॉस्चन चप आते हैं, वो इतना पैसा लेते हैं यानि कि उसका भी पैसा आप खाया होंगे कि एक्सपर्ट का भी कॉस्चन सेट करने के नाम पर आप कोई और दुरभाग्य है और सबस्वड़ दुरभाग्य है कि अभी तक इन पर करवाई नहीं होगे, आसा करेंगे हम, नितीश कुमार जी, जगी बिहार के युवार जो हैं आपसे ताकी उम्मीद रखे हुए हैं, नौकरियों को लेकर आपने वादा किया है, क्या इस तरह नौकरिया दी जाएंगी ऐसे ऐसे लोगों को जिम्मदारिया दी जाएंगी, जो की मजाग करते हैं छात्रों के साथ, बताइए छात्र जो हैं, वो अपने पत्योगी परिछा की तैयारी के लिए नजाने कौन-कौन से उपाय अपनाते हैं, दीन गाते करते हैं, कॉस्छन, बैंक, फिर से बता दें को, टेस्ट, सेरीज, क्लासेज, रात को, जो है, सेल्फ स्टडी, ग्रूप स्टडी, समका मतलब निरठक होता है, कि अब सम इतना पर तयार करें और कोर्शन सेट करने के लिए ऐसे वेक्ति को दे दिया जाए, जो की इसका दूर-दूर से वास्ता तक नहीं है, तो विहार स सेरकार को लिखा गया है करवाई के लिए, और हम आसा करेंगे, कि इसके सिंगल पर करवाई किया जाएगा, संपत्ति सीज की जाएगी, और जितने भी नोंने कुकरम की हैं, उनकों की जाच की जाएगी, और सजा भी दिया जाएगा, तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही, वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें हमाल चैनल दब भी हाट और को सब्सक्राइब जिरूर कर लें तन्य बाद